नमस्कार नहीं है, आके क्या करना है, उनको पता नहीं है, इन फिचर में क्या करना है, उनको पता नहीं है, अपने समाज के लिए क्या करना है, उनको पता नहीं है, अपने दोस्तों के साथ में कैसे रिलेसंस रखने हैं, उनको पता नहीं है, मतलब कुछ लोग ऐसे होते हैं न, वो जी जीवन में सीरियस नहीं होती है और जो लोग अपने जीवन के परती सीरियस नहीं होते हैं वो लोग ऐसे ही आते हैं इस दुनिया में और ऐसे ही चले जाते हैं उनका इस धर्ति पर कोई महत्व नहीं होता है उनकी कोई इंपोर्टेंस नहीं होती है ना तो समाच के सामने ना फैमिली में इंपोर्टेंस होती है, ना परिवार में इंपोर्टेंस होती है, ना बिजनस में इंपोर्टेंस होती है, कहीं भी, इन एन्य वेर, प्लेसे, वहाँ पर उनकी कोई भी इंपोर्टेंस नहीं होती है, जो इंसान अपने जीवन के परती, अपने आप के परती सी इसलिए अगर आपको, you can do something, if you want to achieve something, you should have to serious, आपको serious होना पड़ेगा, अपनी life के लिए, अपनी family के लिए, अपने समाज के लिए, अपने लक्ष के लिए, अपने आप के लिए, आपको serious होना होगा, ये चार बाते अपने जीवन में अपने आपको serious कर ले ना आप, वरना आप, इस धरती पर आओगे और चले जाओगे, पता ही निचले का, लोग देखेंगे कोन आया था, कोन गया था, क्या पता, क्या आप भी अपनी जीवन ऐसे ही जीना चाहते हो, don't do this, ऐसा मत करना, वो चार बाते आपको ये याद रखने, serious हो जाना, अपनी जिन्दगी के लिए, अपनी life के लिए, सबसे पहले तो serious हो जाना हो, सबसे number one, serious हो जाना, अपनी life के लिए, आपको ये सोचना, ये think करना है, कि मेरा जीवन क्या है, और किस दिसा में जारा है, और मुझे क्या करना है, मुझे क्या बनना है, मुझे क्या achieve करना है, मुझे क्या करना है, अपने समाज के लिए, अपनी फेमे लिग लिए, अपने देश के लिए ये आपको serious होना पड़ेगा और जब इस बात को लेकर आप serious हो जाओगे न आप अपने जीवन में कुछ भी कर पाओगे कुछ भी का सकोगे बस serious हो जाना अपनी जिन्दगी को लेकर सेकर्ड सीरियस हो जाना अपने गोल्स को लेकर अगर आपने कोई टार्गेट लिया है तो बस आप क्या कोई टार्गेट लिया है और मैं आने वाले सानलों में यह करूंगा बस टार्गेट लिया यह करूंगा लेकिन उसके लिए क्या आप कोई हार्ड वर्ब कर रहे हो क्या आप अपने टार्गेट के लिए क्या आप अपने गोल्स के लिए सीरियस हो अगर आप अपने गोल्स के लिए अगर आप सीरियस हो ना तो आपको तो एक सेकंड की भी फुरसत नहीं होगी आपको सोते जाकते उटते बेटते अपने दिमाग में सिर्फ और सिर्फ आपका गोल्स होगा आपका टार्गेट होगा इप अगर आप सीरियस होंगे तो अपने गोल्स के लिए वरना क्या है टार्गेट तो हज्जारों लोग लेते हैं लेकिन पूरा कौन करते हैं पूरा दो या तीन या सिर्फ चार पांस लोगी उसमें टार्गेट को पूरा करते हैं लेकिन पूरे करने वाले बहुत कम होते हैं और जो सीरियस होते हैं ना वही पूरे कर पाते हैं थाट, शीरियस हो जाना अपनी फेमिली को लेकर, आपके बच्चे हैं, आपकी पत्नी हैं, क्या आप उनके लिए सीरियस हो, अपने बच्चे को कैसी एजुकेशन देनी हैं अपने बच्चों को, क्या आप सीरियस हो, अपनी फेमिली को कैसे रखना है, कैसा इस्टेंडर्ड म आप तो serious हो नहीं हो लेकिन ये बहुत कलत आदत हैं आपको serious होना पड़ेगा अपने बच्चों को लेकर अपने परिवार को लेकर उनके आर्थिक जरूरतों को लेकर उनके future को लेकर आपको serious होना पड़ेगा अगर आप serious नहीं होंगे ना तो कौन होगा दुनिया serious होगी पड़ा हुआ है, सीरियस होना होगा आपको अपने परिवार के लिए तो सिर्फ आपको सीरियस होना पड़ाइगा, दुनिया आपके परिवार के लिए सीरियस नहीं होगी, दुनिया के लिए तो आपको परिवार पराया होगा, इसलिए सीरियस हो जाना अपने परिवार को ल है अपनी फैमिल्य को अपने समाज को अपने फ्रेंड्स को सब Kो मुझे संसेश को कर बता ना है इस बात को लेकर आप सेरे सूगे ना तो आप कहीरों मात नहीं सॉड़ी को